दोस्तों नमस्कार, ये है मार्गदर्शन फॉर civil services, मैं Anurag Chaudhari. दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट का महत्वपूर्ण टॉपिक हॉब्स के प्राकृतिक अवस्था संबंधी विचार, यानी Hobbes view on the state of nature. संक्षेप में देखते हैं दोस्तों, हॉब्स एक समझौतावादी विचारक है। वह राज्य को व्यक्तियों के द्वारा किए गए समझौते का परिणाम मानता है। अपने समझौता सिद्धांत को पुष्ट करने के लिए वह सबसे पहले मानव स्वभाव और उसके आधार पर प्राकृतिक अवस्था की बात करता है। उसके अनुसार प्राकृतिक अवस्था एक पूर्व सामाजिक अवस्था है, क्योंकि मनुष्यों का स्वभाव ऐसा था कि प्राकृतिक अवस्था में कोई समाज या सामाजिकता नहीं थी। व्यक्ति एकल था और उसका मुख्य उद्देश्य अपने स्वार्थों की पूर्ति करना मात्र था। मनुष्य भय के वातावरण में था और शक्ति के आधार पर वह प्रत्येक इच्छित वस्तु को प्राप्त करना चाहता था। लेकिन सबसे बड़ी बात ये कि कोई भी वस्तु उसकी तभी तक थी जब तक उसके पास उसको सुरक्षित रखने की शक्ति थी। ऐसे में वह हमेशा आतंक और भय के साए में जीता था और यहाँ पर किसी प्रकार की नैतिकता, न्याय और नियंत्रणकारी शक्ति का पूर्णतः अभाव था। यह एक काल्पनिक अवस्था थी, ऐसा हॉब्स भी मानता है, है क्योंकि इसका कोई ऐतिहासिक साक्ष्य नहीं। लेकिन इस प्राकृतिक अवस्था का उपयोग हॉब्स ने अपने तर्क को सिद्ध करने के लिए किया कि एक नियंत्रणकारी शक्ति या सर्वोच्च शक्ति के द्वारा ही इससे छुटकारा पाया जा सकता है। दोस्तों आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक, हॉब्स का प्राकृतिक अवस्था संबंधी विचार। दोस्तों राज्य की उत्पत्ति से पूर्व की स्थिति को हॉब्स प्राकृतिक अवस्था यानी State of Nature कहता है। राज्य की उत्पत्ति से पूर्व की अवस्था जो है वो प्राकृतिक अवस्था या State of Nature Hobbes कहता है। और मानवीय स्वभाव का चित्रण करने के बाद वह यह बताता है कि ऐसी प्रकृति वाले मनुष्यों की प्राकृतिक अवस्था में क्या दशा और स्थिति होती है। मानवीय स्वभाव आपने इसके पहले वीडियो में पढ़ा था, हॉब्स का मानव स्वभाव संबंधी विचार, उसमें आप देख लीजिए कि हॉब्स के अनुसार मानव स्वभाव कैसा था और उसी के आधार पर वो कहता है कि ऐसी प्रकृति वाले मनुष्यों की प्राकृतिक अवस्था में क्या दशा और स्थिति होती है। हॉब्स एक तार्किक विचारक है और तार्किक ढंग से अपने विचारों को आगे बढ़ाता हुआ कहता है कि प्राकृतिक अवस्था वैसी ही है जैसी कि पूर्णतया स्वार्थी और समान शक्तियों वाले मनुष्यों के नियंत्रण और सत्ता के अभाव में होती है। मनुष्य जब मानवीय स्वभाव की चर्चा करता है हॉब्स, तो वो उन्हें स्वार्थी, अमानवीय और घोर पाशविक प्रवृत्तियों वाला बताता था। और उसी के आधार पर वह कहता है कि प्राकृतिक अवस्था वैसी ही होती है जैसी कि पूर्णतया स्वार्थी और समान शक्तियों वाले मनुष्यों को और नियंत्रण या किसी नियंत्रण और सत्ता के अभाव में होती है, उसी प्रकार की प्राकृतिक अवस्था होती है। हॉब्स प्राकृतिक अवस्था की जो कल्पना करता है उसमें वह कहता है कि यह पूर्णतया अराजकता की अवस्था है। हॉब्स की जो प्राकृतिक अवस्था है वो पूरी तरह से अराजकता की स्थिति है और इस अवस्था में सबका सभी से निरंतर संघर्ष या युद्ध चलता रहता है। प्राकृतिक अवस्था अराजकता की अवस्था है और इस अवस्था में सबका सभी से निरंतर संघर्ष या युद्ध चलता है। और इसका कारण क्या था? इसका कारण बताते हुए वह कहता है कि सभी मनुष्यों में परस्पर प्रतिस्पर्धा, भय और प्रसिद्धि या वैभव की इच्छा के कारण व्यक्तियों में परस्पर संघर्ष या युद्ध चलता रहता है। हॉब्स ने इससे पूर्व सामाजिक दशा कहा है। पूर्व सामाजिक दशा इसलिए क्योंकि वहाँ पर व्यक्ति एकलवादी था और वो समूह या ग्रुप में नहीं रहते थे और वहाँ पर किसी प्रकार का कोई समाज नहीं था और ऐसी स्थिति वाले, ऐसे स्वभाव वाले मनुष्यों में किसी समाज की कल्पना भी नहीं की जा सकती। हॉब्स कहता है कि यह एक पूर्व सामाजिक दशा है जिसमें मानव जीवन जो था वो नारकीय, असह्य और भार स्वरूप था। प्राकृतिक दशा का जीवन हिंसा प्रधान था और अमानवीय गुणों के कारण मानव जीवन भयंकर, त्रासद और अव्यवस्थित था, ऐसा हॉब्स ने माना है। हॉब्स का कहना है कि ऐसी दशा में क्या होता है? ऐसी दशा में प्रत्येक का प्रत्येक के विरुद्ध युद्ध की स्थिति होती है, तो मनुष्य एक दूसरे पर, मनुष्यों पर एक दूसरे के आक्रमण का खतरा सदैव बना रहता है। आक्रमण के खतरे से आशय आतंक और भय से है और इस कारण मनुष्य निरंतर भय की अवस्था में रहते हैं। जब ऐसी दशा हो कि प्रत्येक का प्रत्येक के विरुद्ध युद्ध की स्थिति हो और मनुष्यों पर एक दूसरे के आक्रमण का खतरा हमेशा बना रहता हो, तो इस कारण मनुष्य हमेशा भय अथवा डर की अवस्था में रहते हैं और इस अवस्था में मनुष्यों का जीवन अत्यंत दुखमय होता है और वह किसी भी प्रकार के विकास या प्रगति की कल्पना ऐसी दशा में नहीं की जा सकती। हॉब्स प्राकृतिक अवस्था के जो परिणाम हैं उनके बारे में बात करता है कि जब निरंतर युद्ध की स्थिति है और एक दूसरे के आतंक का और भय का, डर का, आक्रमण का डर है, तो ऐसी अवस्था में मनुष्यों का जीवन अत्यंत दुखमय होता है और ऐसी अवस्था में किसी भी प्रकार के प्रगति या विकास की कल्पना नहीं की जा सकती है। हॉब्स कहता है कि ऐसी दशा में उद्योग, संस्कृति, जल परिवहन, भवन निर्माण, यातायात के साधनों, ज्ञान और समाज आदि के लिए कोई स्थान नहीं होता है और मनुष्य का जीवन एकाकी, दीनहीन, अपवित्र, पाशविक और क्षणिक होता है, क्योंकि किसी भी व्यक्ति के जीवन की कोई गारंटी नहीं होती है और प्रत्येक व्यक्ति एकाकी होता है, उसका जीवन पाशविक होता है और क्षणिक होता है। ऐसी अवस्था में उचित अनुचित और न्याय अन्याय में भी कोई भेद नहीं रह जाता है। जो अवस्था हो जाती है, जो अराजकता की स्थिति आ जाती है, उस अवस्था में न तो कुछ उचित होता है न अनुचित होता है, और न ही कोई न्याय होता है न ही कोई अन्याय, और इनमें कोई अंतर भी नहीं रह जाता है। सबसे बड़ी बात कि शक्ति और धोखा जो होते हैं वो मनुष्यों के प्रमुख गुण हो जाते हैं, और केवल यह नियम लागू होता है कि जो कोई भी कुछ ले सके और जितनी देर तक अपने पास रखने में समर्थ हो वह उतने समय तक उसका हो जाता था। ऐसी दशा में जब केवल शक्ति और धोखा ही प्रमुख गुण हो जाते हैं तो वहाँ पे केवल एक नियम लागू होता है कि जो कोई भी कुछ ले सके और जितनी देर अपने पास रखने में समर्थ हो सके उतने समय तक वो चीज़ उसकी हो जाती थी, क्योंकि यहाँ पर संपत्ति भी अस्थाई नहीं थी। संपत्ति तभी तक किसी व्यक्ति के पास रहती थी जब तक वह शक्ति से उसे अपने पास रख सकता था। हॉब्स के प्राकृतिक अवस्था के वर्णन में तीन विशेषताएं स्पष्ट होती हैं, यानी हॉब्स का जो वर्णन है उससे हम प्राकृतिक अवस्था की तीन दशाएं या तीन विशेषताएं जान सकते हैं। तो जानते हैं प्राकृतिक अवस्था की कौन-कौन सी विशेषताएं थीं। तो पहली विशेषता वो प्राकृतिक अवस्था की जो है वो हॉब्स के प्राकृतिक अवस्था के विवरण से जो पहली विशेषता पता चलती है वो ये है कि इस अवस्था में नैतिकता का पूर्ण अभाव था। जो प्राकृतिक अवस्था थी वहाँ नैतिकता का पूरी तरह से अभाव था, वहाँ कोई नैतिकता नहीं थी। और सबसे बड़ी बात यह है कि मनुष्य जो है नैतिकता की शिक्षा समाज में रहकर ग्रहण करता है, और प्राकृतिक अवस्था जैसा कि आपने जाना कि ये पूर्व सामाजिक अवस्था थी, यहाँ पे कोई समाज नहीं था, इसलिए मनुष्यों को नैतिकता अनैतिकता का कोई ज्ञान नहीं था। प्राकृतिक अवस्था में नैतिकता का पूर्ण अभाव था, कोई समाज नहीं था जिससे व्यक्तियों में नैतिकता की भावना आए, इस कारण मनुष्यों को नैतिकता अनैतिकता का कोई ज्ञान इस अवस्था में नहीं था। दूसरी विशेषता प्राकृतिक अवस्था की कि इस अवस्था में, प्राकृतिक अवस्था में न्याय भावना नहीं थी। न्याय राज्य व्यवस्था में रहने वाले व्यक्तियों में पाई जाती है, और सबसे बड़ी बात ये कि इस अवस्था में न्याय अन्याय क्या है, क्या न्याय है क्या अन्याय है, इसकी वैधता का परीक्षण करने वाला कोई कानून नहीं था। कोई कानून नहीं था जो इस बात की वैधता का परीक्षण करे कि कोई न्याय क्या, क्या चीज़ न्याय है और क्या अन्याय। इस कारण इस प्राकृतिक अवस्था में कोई न्याय भावना नहीं थी। तीसरी महत्वपूर्ण विशेषता ये कि हॉब्स के प्राकृतिक अवस्था में व्यक्ति के पास कोई व्यक्तिगत संपत्ति नहीं थी।
प्राकृतिक अवस्था की तीसरी व्यवस्था विशेषता जो थी वो ये था कि प्राकृतिक अवस्था में व्यक्ति के पास कोई उसकी व्यक्तिगत संपत्ति नहीं थी। व्यक्तिगत संपत्ति तब होती जब मानव जीवन स्थिर होता, लेकिन यहाँ पे अस्थिरता और संघर्ष व्याप्त था प्राकृतिक अवस्था में, जिसके कारण इस वातावरण में अस्थायी संपत्ति की कल्पना नहीं की जा सकती थी। और आपने पहले ही पढ़ा है कि कोई भी वस्तु या किसी भी वस्तु पर जब बल के द्वारा उतने समय तक ही वह किसी व्यक्ति की होती थी जब तक वह अपनी शक्ति के द्वारा उसे अपने कब्जे में रखता था, तभी तक वह उसकी थी। इसी कारण यहाँ पर प्राकृतिक अवस्था में व्यक्ति के पास कोई जो अस्थायी संपत्ति थी वो नहीं थी। और निरंतर हत्या और संघर्ष के वातावरण में अस्थायी वैयक्तिक संपत्ति की कल्पना भी नहीं की जा सकती थी। तो हमने देखा प्राकृतिक अवस्था की जो तीन विशेषताएं कि यहाँ पे कोई नैतिकता नहीं थी, दूसरा न्याय अन्याय का विवेचन करने वाला कोई कानून नहीं था, और तीसरा ये कि व्यक्तियों के पास कोई व्यक्तिगत संपत्ति नहीं थी। निष्कर्ष रूप में देख सकते हैं दोस्तों कि प्राकृतिक अवस्था की हॉब्स द्वारा जो वर्णित प्राकृतिक अवस्था है उसकी आलोचकों द्वारा कुछ आलोचनाएं की गई हैं। आलोचकों का मानना है कि इतिहास में इस बात का कोई प्रमाण नहीं मिलता है कि मनुष्य कभी प्राकृतिक अवस्था में या इस प्रकार की अवस्था में रहते थे। अनेक समाजशास्त्रियों का मानना है कि आदिकालीन मानव जीवन में कोई न कोई सामाजिक जीवन और नैतिक नियम अवश्य ही विद्यमान थे, लेकिन हॉब्स इसे ऐतिहासिक तर्कों से सिद्ध करने का भी प्रयास नहीं करता है। ये केवल प्राकृतिक अवस्था को वो एक कल्पनात्मक वातावरण में ही प्रस्तुत करता है। हॉब्स का जो प्राकृतिक अवस्था का विचार है वो एक कल्पना मात्र है, लेकिन उसके आधार पर ही उसने अपने राज्य सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। हॉब्स इसे ऐतिहासिक तर्क से सिद्ध करने का प्रयास नहीं करता है, लेकिन हॉब्स द्वारा जो वर्णित ये प्राकृतिक अवस्था है उसका चित्रण इस बात की पुष्टि अवश्य करता है कि जब मनुष्यों के कार्यों को नियमित और नियंत्रित करने वाली कोई शक्ति नहीं होती है तो मनुष्य इसी प्रकार की स्थिति में पहुंच जाते हैं। यानी हॉब्स ने अपने प्राकृतिक अवस्था का जो चित्रण है वो इसी आधार को पुष्ट करने के लिए किया है कि जब मनुष्यों के कार्यों को नियमित और नियंत्रित करने के लिए कोई शक्ति नहीं होती है तो मनुष्य इस प्रकार की स्थिति में पहुंच जाते हैं। हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था राज्य का एक कल्पनात्मक विकल्प है और वो कहता है, और इस प्राकृतिक अवस्था का उपयोग हॉब्स ने अपने तर्क को सिद्ध करने के लिए किया था कि एक नियंत्रणकारी सत्ता या शक्ति के द्वारा ही इससे छुटकारा पाया जा सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें आपने देखा हॉब्स के प्राकृतिक अवस्था संबंधी विचार। हॉब्स का प्राकृतिक अवस्था संबंधी विचार क्या है, वहाँ पे मानव की क्या स्थिति थी या मनुष्यों की क्या स्थिति थी, और हॉब्स ने प्राकृतिक अवस्था का विचार क्यों दिया है, इसके बारे में आपने पढ़ा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।